So good morning guys, welcome back. तो गाइस मैंने कम्युनिटी सेक्शन में एक पोल डाला था कि आप में से कितने लोगों को देखना है मेरा step by step visa biometrics के पूरे प्रोसेस का वीडियो। तो आप में से ज़्यादातर लोगों ने बोला था yes, so here I am with that video. और गाइज अगर आप चैनल पे नए हो तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बहुत अच्छे रेट से ग्रो कर रहे हैं, it really means a lot to me. और गाइज अगर आपने नोटिफिकेशन बेल को ऑन नहीं किया है तो उसको भी प्लीज़ ऑन कर लो। मैं हर तीन दिन में एक वीडियो डालता हूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और आप कोई भी वीडियो मिस ना कर दो, इसलिए वो बेल को ज़रूर से ऑन कर देना। और गाइज़ अगर आपने इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है, आपके कोई भी और डाउट्स है canada से स्टडी रिलेटेड जिन वीडियोस को मैं बनाता हूँ उनके अलावा, तो आप मुझे कभी भी इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, मैं सबके रिप्लाई देता हूँ। तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधा वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले बात आ जाती है डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड की। तो आपको अपने साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं अपने biometrics अपॉइंटमेंट के दिन। तो गाइस सबसे पहला डॉक्यूमेंट जो आपको लेके जाना है वो होता है आपका biometrics अपॉइंटमेंट लेटर। तो आपने जब अपना बायोमेट्रिक बुक किया होगा तो आपको मेल पे उसका एक अपॉइंटमेंट लेटर आया होगा, तो वो अपॉइंटमेंट लेटर आपको अपने साथ लेके जाना है। गाइस जो सेकंड चीज़ आपको अपने साथ लेके जानी है वो है आपका biometrics इंस्ट्रक्शन लेटर। ये भी आपको आया होगा जब आपने अपना अपॉइंटमेंट कंफर्म किया होगा, तो उसके बाद आपको आपको एक बी I L आया होगा, biometrics इंस्ट्रक्शन लेटर, तो आपको ये भी अपने साथ लेके जाना है। थर्ड चीज़ जो आपको अपने साथ लेके जानी है वो है आपका ओरिजिनल पासपोर्ट। तो अपना ओरिजिनल पासपोर्ट प्लीज़ मत भूलना, संभाल के रखना है सारी तीनों चीज़ें और अपने साथ सेंटर पे लेके जाना। गाइज अब बात करते हैं कि आपको कितने टाइम पहले पहुंचना चाहिए आपके सेंटर पे। तो ज़्यादा पहले पहुंचने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है गाइस, आप क्योंकि हर पंद्रह पंद्रह मिनट में biometrics की अपॉइंटमेंट्स होती हैं तो वो लोग भी समझते हैं। तो आप लोग जब भी जाओगे आपको लाइन में वो खड़ा करेंगे, तो मैक्स टू मैक्स पाँच से दस मिनट पहले ही आप लोग जाना, ज़्यादा जल्दी जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप पाँच से दस मिनट पहले भी जाओगे तो आपको लाइन में एनी which वे खड़ा होना पड़ेगा और फिर ही वो आपको अंदर भेजेंगे। गाइस तो जब आप बाहर लाइन में खड़े होते हो, वेट कर रहे होते हो जाने का, तो उस टाइम एक आदमी आपसे आके ज़रूर पूछेगा कि आपका बायोमेट्रिक अपॉइंटमेंट लेटर दिखाओ, ताकि उसके पास जो लिस्ट है आज के अपॉइंटमेंट्स की उस टाइम में वो उसमें आपका नाम टिक कर दे। तो ये बहुत बेसिक सी पूछता है आपसे, एक ही चीज़ पूछते हैं जब आप लाइन में लग रहे होते हो बाहर ही सेंटर के अंदर जाने से पहले आपका बस एक बार बी ए एल चेक होता है कि आपकी अपॉइंटमेंट उस टाइम पे है कि नहीं। उसके बाद गाइज आपको वो लोग अंदर भेज देंगे और अंदर जाने के बाद आपको एक लाइन में खड़ा कर देंगे हॉरिजॉन्टली। हम, हम तो शायद पंद्रह लोग थे, पंद्रह से बीस लोग थे, तो हम सबको एक साथ एक रूम में उन्होंने, अ, स्टैंड करवाया था हॉरिजॉन्टली। और उसके बाद गाइज आपसे वो लोग हो सकता है कि वहाँ पे आपका biometrics अपॉइंटमेंट लेटर ले ले। हम सबसे तो ले लिया था अपना, हमारा बी ए एल, तो वो हमने उनको दे दिया था। उसके बाद गाइज वहाँ पे एक आदमी होगा जो आपको अच्छे से समझाएगा कि आपका पूरा biometrics का प्रोसेस कैसे होने वाला है। बेसिकली वो मोटे मोटे तौर पे समझाएगा कि Premium लेना चाहिए या Normal लेना चाहिए। मैंने Premium और Normal पे ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है, तो वो वीडियो आप यहाँ मैं ऊपर डाल दूंगा, आप वीडियो कभी भी देख सकते हो। इस वीडियो के बाद आप देख लेना अगर आपको वीडियो देखना हो तो। और आपको एक बार सब समझा दे आपका उन्होंने बी ले लिया, उसके बाद आपको उनको बताना पड़ेगा कि आपने कौन सी सर्विस चूज़ करी है। अगर आपने प्रीमियम लिया है तो आपको एक थोड़ी अलग टाइप की स्लिप मिलती है, उस पर अलग नंबर लिखा होता है। नॉर्मल लिया तो आपको नॉर्मल स्लिप के साथ होता है। उसके बाद गाइस आपको वो लोग स्कैन करते हैं एक बार और आपको एक दूसरे डोर के थ्रू अंदर भेज देते हैं। अगर तो आपने नॉर्मल लिया है गाइस तो आपको वहीं सामने बेंचेस होगी हॉल में, आप वहीं बैठ जाओगे अपनी टर्न का वेट करने के लिए। अगर आपने प्रीमियम लिया है तो आपको लेफ्ट में ही काउंटर होगा, तो आपको अपना, जैसे मेरे टाइम पे थ्री वन सिक्स नाइन अमाउंट था प्रीमियम का, तो वो अमाउंट आपको पे करना होता है। उस टाइम कार्ड नहीं चल रहा था मेरे टाइम, तो मैंने कैश ही पे किया था। और प्रीमियम के बाद जो जितने भी प्रीमियम के लोग होते हैं उनको वो एक अलग रूम में भेज देते हैं, जहाँ पे एसी, टीवी, सोफ़ा लगे होते हैं और बहुत सारे ड्रिंक्स होते हैं। तो आपको पंद्रह मिनट जितनी ड्रिंक्स पीनी है पी लो आराम से, और कोई ऐसी दिक्कत नहीं होती है। तो थोड़ा अच्छा एक्सपीरियंस होता है आपका बेसिकली अंदर। उसके बाद गाइस जैसे मैंने प्रीमियम लिया था तो उसमें जैसे ही रूम में गया था तो वहाँ पे जब हम अपने ड्रिंक्स वगैरह एंजॉय कर रहे हो, उसके बाद एक आदमी आएगा, वो एक फोल्डर में आपकी सारी फाइल्स जमाएगा आपको, और फिर वो आपको एक चीज़ एक्सप्लेन करेगा कि जब आपका पीपीआर आएगा तो आपको क्या-क्या स्टेप्स करने हैं। तो वो एक पूरी स्लिप पे वो चीज़ लिख के आपको समझाएगा उस टाइम, और वो फोल्डर ऐसे बंद करके आपके सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको वो फोल्डर दे देगा और बोलेगा कि आप सीधा रूम में चले जाओ। तो यहाँ पे ये था कि नॉर्मल जितने भी नॉर्मल वाले लोग थे उन लोगों को उन्होंने वेट करने को बोला था, लेकिन हम जितने भी प्रीमियम वाले थे हमको उन्होंने वेट करने को नहीं बोला था, हमको सीधा ही वो biometrics वाले रूम में भेज दे रहे थे। तो फिर जैसे ही मैं biometrics वाले रूम में गया, सारे डॉक्यूमेंट्स आपसे वहाँ पे साइड में रखवाएंगे और ऊपर एक कैमरा लगा होता है वहाँ पे। तो आप लोगों को सबसे पहले वो जो, जो भी इंसान वहाँ बैठा होगा वो आपको बोलेगा कि अपने स्पेक्स उतारो और मास्क हटाओ, और ऐसे करके आपसे ऐसे और ऐसे करके आपसे दो फोटोज़ कैमरे में देख के आपको बोलेगा कि खड़े हो जाओ। फिर वो होने के बाद आपके स्पेक्स अगर है तो फिर से आपको लगाने को बोलेगा। नॉर्मल सी बातें आपसे पूछेगा, आपका डेट ऑफ बर्थ पूछेगा, आपसे आपका पासपोर्ट नंबर पूछ सकता है। मुझसे तो पूछा था पासपोर्ट नंबर, मुझे तो याद था। बाकी उसने आपका नाम पूछा था, स्पेलिंग अच्छे से पूछी थी। एक और चीज़ ध्यान रखना गाइस, जैसे मैं ध्रुव चौहान हूँ तो मेरे चौहान में मोस्टली गलती हो जाती है, सी एच ए यू है, बट बहुत बार सी एच ओ यू कर देते हैं। तो गाइस मैंने उसको वहाँ स्पेसिफिकली बोला था कि सी एच ए यू ही करना, और उसने ईमेल एड्रेस में, क्योंकि क्या होता है आपकी सारी जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आपके नंबर और आपके ईमेल पे आती है, तो मैंने उसको स्पेसिफिकली मेरा जो ईमेल है वो उसको ढंग से बोला था कि इसी ईमेल में सी एच ए यू है, उसको ओ यू मत कर देना। तो उसने वहीं के वहीं उसको देख के करेक्ट कर दिया था। तो आप भी ऐसे ही करना, आपके अगर आपके नाम में कोई ऐसी स्पेशल स्पेलिंग्स है जो यूजुअली लोग मिस इंटरप्रेट कर देते हैं तो आप उनको वहाँ पे पॉइंट कर देना कि आप इसका ध्यान रखें। तो मैंने उसको ढंग से बता दिया था। उसके बाद उन्होंने मुझे वापस से स्पेक्स और मास्क उतार के साइड में एक मशीन थी उसके सामने बैठने को बोल दिया था।
तो उस मशीन ने नॉर्मल एक पिक ली थी हमारी और कुछ नहीं। उसके बाद हमने स्पेक्स वगैरह पहन लिए और उसके बाद गाइस जो सामने एक बायोमेट्रिक की मशीन होती है, फिंगरप्रिंट की मशीन, तो आपसे तीन सेट्स ऑफ फिंगरप्रिंट लेते हैं। तो सबसे पहले तो आपकी इस हाथ की चार फिंगर्स, फिर इस हाथ की चार फिंगर्स और दोनों हैंड्स के थंब साथ में रख के, तो ये तीन सेट्स ऑफ फिंगरप्रिंट्स आपके वो लेते हैं और उसके बाद वो फॉर्म में कुछ कुछ टिक कर देते हैं और फिर वो आपको बोलते हैं कि आप जा सकते हो। तो उसके बाद गाइस ये पूरा बायोमेट्रिक का प्रोसेस आपका ओवर हो गया है। कोई बड़ा प्रोसेस नहीं होता है, पंद्रह मिनट मैक्स होता है। नॉर्मल वालों को शायद बीस से पच्चीस मिनट लग जाए, लेकिन इससे ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता है। मेरा तो मैक्स टू मैक्स पंद्रह मिनट में हो गया था। मेरे कार तक पहुंचने से पहले ही मेरा जो biometrics था वो अपडेट हो गया था मेरा आई आई सी सी के जी सी की पे। तो अगर आप नॉर्मल वाले हो तो आप भी वो पोर्टल ज़रूर चेक करते रहना और देखना कि आपका बायोमेट्रिक कब अपडेट हुआ है। नॉर्मल वालों का एक, एक दिन में भी हो सकता है और सात से दस दिन में भी हो सकता है, लेकिन जो प्रीमियम वाले हैं उनका उसी दिन हो जाता है। तो आप प्रीमियम वाले हो तो आप निकलते ही देख लेना कि आपका बायोमेट्रिक अपडेट हुआ है कि नहीं। और बस यही था आज का वीडियो गाइज। अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, नीचे कमेंट करना अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, और कोई डाउट हो तो आप मुझे कभी भी इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and stay safe.